सत्तर के दशक में जब राजेश खन्ना, धर्मेंद्र और अमिताभ बच्चन जैसे सितारों की तूती बोलती थी, उस वक्त एक अभिनेता ऐसा था जिसने अपने अभिनय से कई सितारों की स्टारडम को चुनौती दे दी थी। ये थे संजीव कुमार। उम्र और किरदारों की बंदिशों को तोड़कर संजीव कुमार ने अपने अभिनय से हिंदी सिनेमा को मजबूत बनाया। शतरंज के खिलाड़ी और अंगूर से कई साल पहले उन्होंने सीता और गीता जैसी विशुद्ध कमर्शियल फिल्मों में रोमांटिक हीरो के तौर पर काम किया था। संजीव कुमार के अभिनय की रेंज उस दौर के कई कलाकारों को बेचैन कर दिया करती थी। क्या आपको पता है कि जिस नाम ने फिल्मों की दुनिया में इतना हंगामा मचाया, वो असली नहीं था? संजीव कुमार का असली नाम यह नहीं था। उन्होंने फिल्मों में आने से पहले अपना नाम बदल लिया था। इसके पीछे की कहानी बड़ी दिलचस्प है। चलिए जानते हैं कि आखिर क्यों उन्होंने अपना नाम बदला और किसने अभिनेता को ये सुझाव दिया था। संजीव कुमार का असली नाम हरिहर जेठालाल जरीवाला था। उनका जन्म 9 जुलाई 1938 को सूरत में एक गुजराती ब्राह्मण परिवार में हुआ था। एक्टर बहुत छोटी उम्र में ही मुंबई आ गए थे। इसके बाद उन्होंने एक फिल्म स्कूल में पढ़ाई की और फिर वो बॉलीवुड पहुंच गए। हालांकि उनका फिल्मों में आने का सफर आसान नहीं था। इसकी शुरुआत उन्होंने सबसे पहले नाम बदलने से की। एक्टर खुद भी इस बात से इत्तेफाक रखते थे कि उनका रियल नाम अभिनेता होने के हिसाब से ठीक नहीं है। ऐसे में निर्देशक कमल अमरोही वह इंसान थे जिन्होंने कुमार को सुझाव दिया कि पर्दे पर उनकी अलग और प्रभावशाली पहचान होनी चाहिए। इस बात का जिक्र हनीफ जावेरी और वकील सुमंत बत्रा ने जो एक्टर की लाइफ पर एन एक्टर्स एक्टर बुक लिखी थी उसमें भी है। नाम रखने को लेकर ये थी संजीव कुमार की सोच। बुक में बताया गया था कि एक्टर ने ये तय किया था कि उनका नाम एस लेटर से शुरू होना चाहिए, क्योंकि उनकी मां का नाम शांताबेन एस से शुरू होता था और इसका अंत कुमार से होना चाहिए, क्योंकि बहुत से अभिनेताओं के नाम उस समय कुमार से खत्म होता था।